नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका dukiya classes में और मैं हूं Subhash Dukiya. दोस्तों आज अपन बात करेंगे QOD series part 7 की। आज अपन देखेंगे LCM और HCF पे बेस्ट कुछ क्वेश्चंस। सबसे पहले अपन ये चीज़ थ्योरी क्लियर करेंगे कि HCF और LCM पे जो क्वेश्चंस आते हैं और जो संख्याओं पे क्वेश्चन आते हैं उनका कॉन्सेप्ट क्या है। यह टॉपिक रीट की एग्ज़ाम, Railway की एग्ज़ाम, SSC CGL, CHSL, bank, PATWAR आदि परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। अगर ये video अच्छा लगे तो अपने सारे दोस्तों को शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही करना है। ओके फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। देखिए अपन बात करते हैं संख्याओं की और अपन बात करते हैं LCM और HCF की। तो मान लो कि कोई भी दो संख्याएं हैं, उनका जो HCF है वो अपन ने मान लिया कि एक बार H मान लिया। कितना मान लिया? H मान लिया। अब देखो कोई भी संख्या ले लो आपसे, मान लो कि 4 और 6, दो एग्जाम्पल मैं साथ में लेकर चलूंगा ताकि आपके तस्वीर है वो ज़्यादा जल्दी क्लियर होगी। देखो अगर मैं 4 और 6 की बात करता हूं तो मेरे को बताओ कि इन 4 और 6 में जो कॉमन है वो क्या है? 2 कॉमन है। इसका मतलब ये 2 क्या हो जाता है हमेशा? HCF हो जाता है। ठीक है, तो अगर मैं HCF का इसमें भाग दे देता हूं तो देखो क्या बचता है, एक तो बचता है 2 और इसमें क्या बचता है 3। और ये देखो, इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि ये दोनों जो संख्या हैं वो किस अनुपात में है? 2 और 3 अनुपात में है। ठीक है, तो देखो अगर मैं इस h को अगर मैं इससे गुणा करता हूँ इस, इस संख्या से, तो देखो मेरे पास में पहली संख्या आ रही है। और अगर मैं इसको अगर मैं इस संख्या से गुणा करता हूँ, इस अनुपात से गुणा करता हूँ, तो मेरे पास देखो 2 3 6 दूसरी संख्या आ रही है। समझ रहे हो बात को? इसका मतलब यहाँ से अगर मैं नंबर्स की बात करता हूँ, अगर मैं संख्याओं की बात करूँ यहाँ से, तो क्या हो जाएगी? एच ए और एच बी, ये दो क्या हो जाएगी? संख्याएं हो जाएगी। जहां पे जो ए और बी है, ए और बी वो क्या है? अनुपात है। किस अनुपात में है? ए और बी अनुपात के अंदर वो संख्याएं होती है हमेशा। जैसा कि अपन ने यहाँ देखा, यहाँ पे ए और बी क्या है? 2 और 3 है, और यहाँ पे एच कितना है? 2 है। समझ गए बात आपको? अब देखो इसका मतलब मेरे पास में जो संख्या है वो क्या आ गई? एच ए और एच बी। अब देखो यहाँ से एक चीज़ और देखो, अगर HCF 2 था और अनुपात इनका 2 और 3 है, ठीक है, तो अपन क्या करते हैं हमेशा, अगर LCM की बात करूं मैं, देखो अपन LCM कैसे निकालते हैं? गुणनखंड मेथड से। किस मेथड से? गुणनखंड मेथड से। वो कैसे निकालते हैं आपको पता होना चाहिए। 4 के फैक्टर करो 2 गुणा 2 और 6 का फैक्टर करो 2 गुणा 3, ठीक है। तो अपन जो LCM लिखते हैं वो कैसे लिखते हैं? जो कॉमन है उसको एक बार लिख देते हैं, तो उसको मैंने एक बार लिख दिया। इसका मतलब जो ये कॉमन क्या था? एच ही तो था, एच। अब देखो बच गया क्या? इधर 2 बचा गुणा दो और इधर तीन बचा तो गुणा तीन। देखो ये क्या है, दो क्या था, ये ए था और ये क्या है, ये बी था, है कि नहीं है, यानी ये दोनों अनुपात थे और ये एच था। इसका मतलब अगर मैं इन दोनों संख्याओं के LCM की बात करूं तो वो क्या हो जाएगा, h into A into B होगा कि नहीं होगा, क्योंकि इस पहली जो संख्या है एच ए, उसके अंदर जो कॉमन फैक्टर है वो एच है, इसमें भी कॉमन फैक्टर जो है वो एच है, तो एच दोनों में है, इसका मतलब एच कितनी बार आएगा, एक बार आएगा। उसके बाद में जो भी संख्या बच जाती है वो क्या लिख कर देते हैं अपन, गुणा में लिख देते हैं, है कि नहीं। इसका मतलब जो LCM था वो क्या बन गया अपने पास में, एच ए बी, ठीक है। और अपने पास में जो एच, ये क्या बना अपने पास में, LCM, और जो HCF था वो अपने पास में अपन ने कितना माना, एच। तो देखो एक चीज और देखो, ये अपने पास में जो संख्याएं थी इन संख्याओं को दोनों को गुणा करो तो देखो क्या आ जाता है, एच ए गुणा एच बी। तो इसका मतलब मैं इसको लिख सकता हूँ एच स्क्वायर ए बी। और अगर मैं इन दोनों को गुणा कर दूं, अगर LCM और HCF को भी अगर मैं गुणा कर दूं तो मेरे पास में क्या आ जाएगा, एच स्क्वायर ए बी। देखो H square A B, H square A B, इसका मतलब मैं यहाँ से एक बात कह सकता हूँ कि जो LCM है और जो HCF है उन दोनों का जो गुणनफल है वो हमेशा किन के बराबर में होता है, number one into number of two, यानी दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर में होता है। आगे बात समझ में यहाँ से अपन ने एक कॉन्सेप्ट यहाँ से समझा कि जो एच होता है वो HCF होता है, संख्याएं अपन ने मान ली फिर एच ए और एच बी, ठीक है। ऐसे तो मानते हैं आप इनको एच एक्स और एच वाई भी मान सकते हो, कोई डाउट नहीं है। जहाँ पे एक्स और वाई क्या हो जाएंगे, वो अनुपात हो जाएंगे, और दोनों हमेशा क्या होते हैं, अभाज्य होते हैं। क्या होते हैं, अभाज्य। क्योंकि अगर ये अभाज्य नहीं हुए तब क्या हो जाएगा, जो कॉमन फैक्टर है वो एक और हो जाएगा, क्योंकि अगर कॉमन फैक्टर जो होता है वो तो अपन एच काउंट करते हैं, इसका मतलब जो बच गया उनको अपन क्या मानते हैं, अनुपात मानते हैं। समझ गए बात आप। दोबारा देखो एक चीज़ और समझाता हूँ मैं आपको, एग्जाम्पल मैं आपको जैसे दूसरा लेकर समझाऊँ तो मैं अगर बात करूँ, मैं ये कह सकता हूँ कि चार और आठ की बात कर लूँ। चलो देखो, अगर मैं चार का फैक्टर करूँ तो मैं कह सकता हूँ कि एक गुणा चार होता है, और अगर मैं आठ का फैक्टर करूँ तो मैं कह सकता हूँ कि दो गुणा चार होता है, है कि नहीं है। अपन मैक्सिमम ट्राई करते हैं कि जो कॉमन है उसको अपन एक साथ में इंक्लूड कर लें, अदरवाइज अपन इसको एक फैक्टर और कर सकते हैं, इसको क्या लिख सकते हैं, दो गुणा दो लिख सकते हैं, इसको क्या लिख सकते हैं, दो गुणा दो गुणा दो, ऐसा भी लिख सकते हैं, है कि नहीं। तो देखो अगर मैं यहाँ से कॉमन की बात करूं, अगर मैं यहाँ से LCM लेने की बात करूं पहले और फिर मैं HCF लेने की बात करूं, तो दोनों को, दोनों में जो अंतर है वो समझना आप क्या बनता है।
HCF क्या हुआ, जो कॉमन होगा वो होगा, देखो इसमें दो कितनी बार है, एक बार, दो बार, इसमें दो कितनी बार है, एक बार और दो बार और तीन बार, यानी इसमें दो की घात तीन है और इसमें दो की घात दो है। तो जो कॉमन हुआ वो तो क्या हुआ, HCF, highest common factor. तो देखो अधिकतम कॉमन फैक्टर कितना हुआ, दो की घात दो, ठीक है। ये तो क्या हो गया HCF, इसका मतलब ये क्या हो गया, दो की घात दो कितना होता है, चार, यानी इन दोनों का जो HCF वो कितना आ गया, चार आ गया। अब देखो अगर मैं HCF का इन दोनों में भाग दूं तो देखो मेरे पास में पहला बचता है ए और दू-, दूसरे में बचता है दो। ये देखो दोनों एक दूसरे से क्या है, प्राइम नंबर है, ये हमेशा प्राइम होते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने जो हाईएस्ट जो कॉमन फैक्टर थे दोनों में वो मैंने इंक्लूड अलग से कर लिया और उसको मैंने क्या नाम दे दिया, HCF नाम दे दिया, ठीक है। इसका मतलब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ए, और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, बी। तो देखो पहली संख्या क्या होगी, इन दोनों का गुणनफल वो कितना हो गया, चार गुणा एक, तो कितना हो गया चार, और जो दूसरी संख्या हुई वो क्या हुई, इस HCF का और इस संख्या का गुणा, तो वो कितना हो गया चार इंटू दो, वो कितना हो गया आठ। समझ गए बात को? इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि जो मान लो कि HCF का अगर एच हो, अगर मैं बात करूँ HCF की, वो अगर एच हो और अगर नंबर वन और अनुपात नंबर टू वो अगर ए अनुपात बी में हो तो, तो जो एन वन होगा वो क्या होगा हमेशा एच गुणा ए, और जो एन टू कितना होगा एच गुणा बी। तथा एक कंडीशन और होगी कि जो L C M into H C F होगा वो क्या हो जाएगा, number one into number two. ये बात मैंने आपको अभी रिसेंट जो video डाला था रीट एग्जाम के लिए लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए, उसमें मैंने आपको ये चीज़ ज़रूर बताई थी। इस पे बेस्ड अपन ने कम से कम पाँच से लेकर छः क्वेश्चन किए थे। इस पे बेस्ड मैं एक और video डाल दूंगा जो रीट के लिए डेडिकेटेड होगा, लेकिन अभी मैं बात कर रहा हूँ सभी के लिए कि ये रैंडम चीज़ होती है, कि ये हमेशा यूनिवर्सल चीज़ है, हर चीज़ पे ये एप्लीकेबल होती है। ये तो होगी पहली बात। अब दूसरी बात समझते हैं कि कई बार क्वेश्चन आ जाता है योग का, इन संबंधित जो क्वेश्चन आता है वो अपन कैसे करते हैं वो देखो। देखो मैंने क्या माना, HCF कितना मान लिया मैंने, एच मान लिया। मैंने जो संख्याओं का जो अनुपात माना वो किस अनुपात में मान लिया, ए और बी अनुपात में मैंने मान लिया। तो जो एन वन हुआ वो क्या हो गया, एच ऑफ ए हो गया, और जो एन टू हो गया वो क्या हो गया, एच ऑफ बी हो गया। चलो मैं इन दोनों का क्या करता हूँ, योग करता हूँ। तो देखो मैं इन दोनों का क्या करूँ, योग करता हूँ, और योग कितना हो जाएगा दोस्तों, H of A plus H of B, ठीक है। ये दोनों आपस में गुणा में है, समझ गए बात को। तो देखो इन दोनों में से मैं जो एच, जो HCF है वो कॉमन आ सकता है, इसका मतलब ए प्लस बी, ये क्या हो गया दोस्तों, यहाँ से एडिशन यानी योग हो गया। अब देखो इसका मतलब मान लो कोई भी दो संख्याएं हैं, उनका अपन को कोई योग दे रखा है, कोई भी एक पर्टिकुलर नंबर दे रखा है पी, ठीक है, वो मैंने क्या कर दिया पी, ठीक है। तो एक बात हमेशा ध्यान में रखो, कोई भी दो जो संख्याएं होंगी उनका जो योग होगा वो हमेशा क्या होगा, इसके जो HCF है उससे हमेशा डिवाइड होगा। कैसे, समझो बात को। मैंने अभी एग्जाम्पल लिया था, एक तो चार लिया था और एक छः लिया था। इन दोनों का जो योग है वो कितना हो गया दोस्तों, छः और चार दस हो गया। ये जो योग है दस, वो इनके जो HCF है, इनका HCF कितना है दो, उससे हमेशा डिवाइड होता है। तो देखो कितना आ गया, पाँच आ गया डिवाइड होने के बाद में। तो ये क्या होता है, ये चीज़ समझो, इस दस को मैं क्या मानता हूँ, ये क्या था मेरे पास में, इन दोनों का एडिशन यानी कि H of A plus B, ये तो था देखो योग मैंने यहाँ से ये लिखा है, जबकि ये क्या था, एच था, यानी एच से एच कैंसिल, यानी ए प्लस बी की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच। अब अपन को क्या करना है, अगर अपन को संख्याएं निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे, अपन ए और बी के दो ऐसे टुकड़े करेंगे कि अगर उनके मैं दो भागों में अगर उनको मैं डिवाइड करूं कि उनका जो योग है वो कितना होना चाहिए, पाँच होना चाहिए। समझ गए बात को। तथा एक दूसरे से बिल्कुल प्राइम होना चाहिए। प्राइम होने का मतलब एक दूसरे को विभाजित ना करे, उन दोनों में कुछ भी कॉमन फैक्टर ना हो। तो देखो क्या फैक्टर हो सकते हैं, कोई मैं मान लेता हूँ कि एक और चार ऐसा हो सकता है, या दो और तीन हो सकता है। ये दो ही पेयर बनेंगे, क्योंकि अगर मैं बाद में तीन और दो की बात करूँ तो ये दोनों पेयर तो सेम हो गई, इसका मतलब ये नहीं हो सकता। अब देखो ये दो पेयर बन गए, ठीक है। अब देखो मेरे पास में क्या था, संख्याएं क्या थी, ये दो हो गया, ये जो अनुपात है ये एक और चार, यानी एक अनुपात चार हो गया संख्या, क्योंकि ए और बी तो था, और दूसरा क्या है दो अनुपात तीन हो गया। तो यहाँ से मैं जो पहली संख्या निकालूंगा वो तो हो जाएगी मेरे पास में दो, क्योंकि एच ऑफ ए क्या होता है, पहली संख्या होती है, और यहाँ से क्या हो जाएगा ये आठ, यहाँ से क्या हो जाएगा चार, और यहाँ से क्या हो जाएगा छः। इस कंडीशन में क्या होगा, दोनों जो दोनों जो संख्याएं हैं वो क्या होगी, तो बिल्कुल एकदम से वैलिड होगी। लेकिन अगर अपन को यहाँ पे एल, इनका LCM भी दे देता कि इनका जो LCM है वो कितना है, बारह है, कितना है बारह है, तब अपन उस कंडीशन में जो संख्या मानते हैं वो कौन सी मानते, ये मानते। अगर अपन को बोल देता कि उनका जो LCM है वो आठ है, तो अपन क्या मानते, वो संख्याएं कौन सी मानते, ये मानते। यानी कि उस कंडीशन में जो इनका जो संख्याओं का जो पेयर बनता है वो किस पे डिपेंड करता है, LCM पे डिपेंड करता है। ये बात आपको इस क्वेश्चन में समझ में आएगी। अपन लेते हैं पहला क्वेश्चन, वो देखो दो संख्याओं का जो LCM है और HCF है वो अपन को दे रखा है बहत्तर और बारह, यानी जो HCF है वो कितना दे रखा है बारह। इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि यहीं से तुरंत कि बारह ए और बारह बी ये दोनों क्या होगी, वो संख्याएं होगी, और उनका L C F L C M वो अपन को कितना दे रखा है सेवेंटी टू। यहाँ तक बात क्लियर समझ में आ गई। अब देखो अपन LCM कितना लिखते हैं, H into A into B, यही तो लिखते हैं अपन कि अपन जो कॉमन होता है उसको ले लेते हैं, फिर जो बच जाते हैं दोनों उनको ले लेते हैं। तो ये कितना हो गया H into A into B, और वो कितना दे रखा है उनको बहत्तर। एच की वैल्यू अपने पास में कितनी है बारह है, तो बारह ए और बी ये कितना आ गया बहत्तर, और यहाँ से जो ए और बी है वो कितना आ गया दोस्तों छः आ गया। कितना आ गया छः। ठीक है, यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई। अब देखो अभी अपने पास में जो संख्याएं थी वो बारह ए और बारह बी है। अभी अपन को एक चीज दे रखी है कि उनका जो योग है वो कितना है साठ है। तो देखो इनका योग करो, बारह ए प्लस बारह बी वो कितना हो गया साठ हो गया। तो यहाँ से अगर मैं बारह कॉमन लूँ तो अपने पास में ए प्लस बी बच गया और वो कितना हो गया साठ हो गया। दोस्तों यहाँ से जो ए और बी उनका योग है वो कितना आ गया पाँच आ गया। ठीक है, ये अपने पास में दो चीज़ें बन गई, दो कंडीशन बन गई ए और बी की। तो पहला तरीका तो ये होता है कि अपन यहाँ से देखो ए और बी कोई दो ऐसी संख्याएं हैं, उनका योग कितना है पाँच है और उनका जो गुणा है वो कितना है छः है। तो बताओ मेरे को कि वो संख्याएं कौन सी हो सकती है। चलो मैं पहले पेयर बना देता हूँ। मेरे को एक बात और पता है कि ये दोनों में कॉमन फैक्टर भी नहीं होना चाहिए। तो देखो ये एक होता है तब ये चार हो सकता है, बिल्कुल वैलिड रीजन है, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि दोनों एक दूसरे से प्राइम है। ये अगर दो हो तो ये तीन हो सकता है, ये अगर तीन हो तो ये दो हो सकता है, अगर ये चार हो तो ये एक हो सकता है। तो देखो ये चार एक वाले पेयर तो आ चुका, तो इसको नहीं लेंगे और इसको भी नहीं लेंगे। समझ गए। जब रिपीटेशन होने लग जाए दोनों पेयर का तब अपन उसके बाद में अपन आगे पेयर नहीं बनाएंगे। तो अपने पास में दो पेयर बने, पहली बात समझ में आ गई। अब देखो यहाँ से अपन करते हैं गुणा, क्या इन दोनों का गुणा छः आ रहा है? नहीं आ रहा, इसका मतलब ये नहीं हो सकता। क्या इन दोनों का गुणा छः आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है, इसका मतलब यही पेयर होगा और ए की वैल्यू अगर मैं दो मान लूंगा तो बी की वैल्यू मेरे पास में तीन हो जाएगी, या फिर अगर मैं ए को अगर मैं तीन मान लूंगा तो बी की मेरे पास में दो हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। तब पहली कंडीशन में जो संख्या होगी वो कितनी होगी, दो गुणा जो बारह था वो बारह हो जाएगा, यानी कितना हो गया चौबीस। और जो दूसरा था अपन को क्या दे रखा था दो तीन गुणा बारह, वो कितना हो गया छत्तीस, यानी अपने पास में जो संख्याएं होगी वो कितनी होगी चौबीस और छत्तीस हो गई। आगे बात यहाँ तक आपको समझ में, यानी कि अपन यहाँ से ए और बी अपन यहाँ से पेयर निकालते हैं कि एक और चार बन गया, दो और तीन बन गया। ठीक है, अब अपन उस पेयर को अपन किससे कंपेयर करेंगे, अपन जो LCM के सहायता से अपने पास में जो कंडीशन बनती है ए और बी की, उन दोनों में जो कॉमन चीज आएगी उसके द्वारा अपन क्या करेंगे, इनको सॉल्व करेंगे।
आ गई बात समझ में? अगर यहाँ तक ये चीज़ क्लियर नहीं हुई तो मैं इसका एक और तरीका बताता हूँ, वो देखो अपने पास में दो इक्वेशन है, याद रखो ए प्लस बी बराबर पाँच है और ए बी कितना है, छः है। देखो अपने पास में क्या बना, ए प्लस बी कितना बना, पाँच बना, और अपने पास में ए बी कितना बना, छः बना। चलो मैं वैल्यू निकाल के देखता हूँ। अब यहाँ से मेरे को एक बात बताओ, अगर मैं ए की वैल्यू निकालूँ यहाँ से तो ए कितना हो जाएगा दोस्तों, पाँच माइनस बी। चलो मैं ए की वैल्यू यहाँ रख देता हूँ, पाँच माइनस बी और ये बी बराबर छः, यहाँ से बन जाएगा पाँच बी माइनस का बी स्क्वायर बराबर छः। इस बी स्क्वायर को मैं इधर लाऊंगा तो ये बी स्क्वायर हो जाएगा, ये इधर आएगा तो माइनस का पाँच बी हो जाएगा। ये मेरे पास में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। इसको सॉल्व करना आपको आता है। इसका टुकड़े हो जाएंगे तीन ए माइनस दो ए, सॉरी बी में है तो ये बी होगा, सॉरी ये बी में प्लस का छः बराबर जीरो। तो देखो यहाँ से अगर मैं बी कॉमन लूँ तो ये बी माइनस थ्री हो जाएगा, अगर मैं यहाँ से माइनस टू कॉमन लूँ तो कितना हो जाएगा, बी माइनस थ्री। तो अपन मेरे पास में एक तो बी माइनस टू बन गया और एक बी माइनस थ्री बन गया, दोनों जीरो के बराबर में है। इसका मतलब मैं यहाँ से कह सकता हूँ कि बी या तो दो हो सकता है या फिर बी कितना हो सकता है, तीन। तो अगर बी दो होगा तो ए कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और अगर बी तीन होगा तो ए कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। दोनों पेयर आपके पास में यहाँ से आ गए, और उस कंडीशन में भी अपन ने क्या लिए थे पेयर, दो और तीन ही लिए थे। आगे बात समझ में? अभी एक और एग्जांपल लेंगे, वहां से आपके पूरी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। वो देखो यहाँ देखो अपन को क्या दे रखा है कि दो संख्याओं के एल से एल LCM और HCF कितना है, उनका गुणनफल चौबीस है। देखो लसा और मैसा का गुणनफल चौबीस है। तो देखो अगर मैं बात करूं लसा की, वो कितना है, चौबीस है, सॉरी लसा इंटू मैसा वो कितना है, चौबीस है। मैसा को मैं अगर मैं एच लिखता हूं और लसा को मैं क्या लिख सकता हूं, एच गुणा ए गुणा बी, ये तो होता है ना, यानी एच ए बी, ये तो मैं लिखते हैं, और ये एच होता है। एच क्या होता है, मैसे होता है, HCF होता है। तो इन दोनों का जो गुणा है वो मेरे को कितना दे रखा है, ट्वेंटी फोर। यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि इस ए को मैं इसके साथ में ले आऊँ तो ये H A into H B हो गया, वो कितना बन गया, चौबीस बन गया। बना कि नहीं बना? बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। अब एक चीज़ और समझो, एच ए और एच बी क्या है, ये तो नंबर वन है और ये नंबर टू है, ठीक है। यानी दो संख्याओं का गुणनफल कितना आ रहा है मेरे पास में, चौबीस आ रहा है। क्योंकि एक चीज़ और पता है मेरे को कि लस और मैस, लघुत्तम और महत्तम दोनों का जो गुणनफल होता है वो संख्याओं के गुणनफल के बराबर में होता है। इसका मतलब जो एन वन और एन टू है उनका वैल्यू भी कितना है, दोनों का गुणनफल भी कितना है, ट्वेंटी फोर ही है। अब अपन को एक चीज़ दे रखी है कि दोनों का जो अंतर है वो कितना है, दो है। तो देखो एन वन और एन टू के अपन को पेयर बनाने हैं कि दोनों का गुणनफल चौबीस आए। तो देखो एक तो हो सकता है एक गुना चौबीस, एक हो सकता है दो गुना बारह, एक हो सकता है तीन गुना आठ, एक हो सकता है चार गुना छः।
फिर बाद में पाँच के साथ में कुछ होता नहीं है, फिर छः के साथ में होगा तो छः गुणा चार हो जाएगा और ये वापस रिपीट हो गया, तो इसका बाद में अपन नहीं लेंगे। अपने पास में चार पेयर बने, एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर और चार पेयर। अब मेरे को बताओ कि ऐसा कौन सा पेयर है जिनका अंतर दो है, क्योंकि अपन को एक कंडीशन और दे रखी है कि संख्याओं का अंतर कितना है, दो है। तो देखो यहाँ का जो अंतर है वो तो तेईस हो गया, इसका मतलब ये नहीं हो सकता। इनका अंतर दस हो गया, ये नहीं हो सकता। यहाँ से अंतर पाँच हो गया, ये नहीं हो सकता। और यहाँ से अंतर दो हो गया, इसका मतलब ये होगा। तो इन दोनों में जो बड़ी संख्या है वो कौन सी होगी, छः। अपना आंसर क्या हो गया, छः। अभी अपन को ये बात बोलता कि इनका अंतर तेईस है, ठीक है, तब अपन कौन सा संख्या मानते, एक और चौबीस मानते। अगर अपन को बोलता कि उनका अंतर दस है तो अपन संख्याएं कौन सी मानते, दो और बारह मानते। अपन को बोलता कि उनका जो अंतर है वो कितना है, पाँच है, तो अपन संख्याएं कौन सी मानते, तीन और आठ मानते। समझ गए बात आप यहाँ से कि अपन सिर्फ एक कंडीशन के आधार पे अपन आंसर नहीं निकाल सकते, अपन को दो कंडीशन साथ में देगा, उसके आधार पे अपन क्या निकालेंगे, आंसर निकाल देंगे। समझ गए बात आप। तीसरा क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं का लेस है फोर नाइन फाइव है, यानी लेस का मतलब LCM और इसका मतलब क्या होता है एच ए बी। यहाँ तक बात समझ में आ गई। और वो मेरे को कितना दे रखा है, नाइन, ये इतना दे रखा है। और जो HCF है यानी कि जो एच है वो कितना दे रखा है, फाइव दे रखा है। और बोल रखा है कि उन संख्याओं का योग कितना है, सौ है, तो उनका अंतर बताओ। मेरे को बताओ कि जो योग होता है वो क्या होता है दोस्तों, H of A plus H of B, यानी एच अगर कॉमन आ गया तो ए प्लस बी, और वो कितना दे रखा है, सौ दे रखा है। तो अगर एच मेरे को पाँच दे रखा है तो दोस्तों मैं यहाँ से एक चीज़ क्लियरली कह सकता हूँ कि जो ए और बी है अर्थात जो अनुपातों का जो योग है वो मेरे पास में कितना आएगा, बीस आएगा। आएगा कि नहीं आएगा, कोई डाउट नहीं है, क्योंकि यहाँ से पाँच का इसमें भाग दे दिया तो बीस बच गया। अब देखो एक चीज़ और होती है मेरे पास में कि अगर मैं इन दोनों को अगर मैं डिवाइड कर दूं, अगर मैं LCM में अगर मैं HCF का भाग दे दूं तो देखो एच से एच कट जाएगा और मेरे पास में ए बी बच जाएगा, और वो कितना बनेगा, देखो पाँच का भाग इसमें नौ बार और चार पैंतालीस, पाँच का भाग नौ बार, यानी ए गुणा बी भी कितना हो गया मेरे पास में नाइन्टी नाइन, और ए प्लस बी कितना है, बीस है। तो बनाओ पेयर क्या हो सकता है, देखो निन्यानवे को देखते ही मेरे को समझ में आ रहा है कि ग्यारह गुणा नौ हो सकता है, ठीक है, होने को तो ये तीन गुणा तैंतीस भी हो सकता है, लेकिन क्या इन दोनों का योग बीस हो रहा है, नहीं हो रहा। क्या इन दोनों का योग बीस हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। इसका मतलब ए और बी के जो वैल्यू है या तो ग्यारह और नौ इनमें से होगी, ठीक है। तो देखो अपन को बोला कि उनका अंतर बताओ, तो पहले अपन निकाल देते हैं संख्या। तो देखो अगर मान लो कि ए अगर मैं ग्यारह मानूं तो संख्या कितनी हो जाएगी, ग्यारह गुणा पाँच, यानी पाँच गुणा ग्यारह बराबर पचपन, ये तो कितनी होगी, एन वन होगी। और अगर मैं इसकी बात करूं कि पाँच गुणा नौ की, तो ये होगी पैंतालीस, ये हो गए एन टू। मेरे को पूछा है कि उन दोनों संख्याओं का अंतर बताओ, तो एन वन और एन टू इन दोनों का जो अंतर होगा वो कितना हो गया, दस हो गया। अपना आंसर भी क्या हो गया, दस आ गया। आ गई बात समझ में आपके? बहुत ही इजी क्वेश्चंस होते हैं ये, बस अपन को ध्यान में ये रखना होता है कि हमेशा जो HCF होता है वो कितना होता है, एच होता है। जो LCM होता है वो कितना होता है, H into A into B, जहां पे एच तो है HCF, ए और बी क्या है उनके अनुपात। समझ गए बात को? और उनका जो योग होता है वो अपन को क्या दे होता है हमेशा एच ब्रैकेट में ए प्लस बी, जहां पे ए और बी क्या है उनके अनुपात हैं। एक और क्वेश्चन लेते हैं, यहां से आपको पूरी चीज समझ में आ जाएगी। देखो अब की बार अपन को अनुपात दे रखा है, देखो यानी अपन को ए और बी की वैल्यू दे रखी है दो और तीन, दो अनुपात तीन। अपन को उनका LCM दे रखा है कितना है, चौवन। तो देखो मेरे को एक बात पता है कि जो LCM होता है वो हमेशा एच ऑफ ए बी होता है और वो कितना है फिफ्टी फोर। मेरे को पता है कि मेरे को एच नहीं पता, लेकिन मेरे को ए और बी पता है, तो एच इंटू दो इंटू तीन वो कितना हो गया चौवन। यहाँ से एच कितना आ गया दोस्तों, तीन दूनी छः, छः नंबर चौवन, एच कितना आ गया नौ, यानी उनकी उनका HCF वो कितना आ गया नौ हो गया। अभी अपन को पता है, या तो एक काम करो नंबर वन निकाल लो और नंबर टू निकाल लो और फिर उनको जोड़ दो, क्योंकि उनको संख्याओं का योग पूछा है। या फिर अपन को एक और बात पता होती है कि जो योग होता है वो डायरेक्ट अपन क्या लिख सकते हैं, एच ब्रैकेट में ए प्लस बी। क्यों? क्योंकि जो नंबर वन है, यहाँ से देखो नंबर वन है वो तो हो गया एच ए और नंबर बी है वो कितना हो गया एच बी। इन दोनों का अगर मैं ऐड करूंगा तो देखो H A plus H B, H common आ गया तो ए प्लस बी हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? तो अपन ये लिख सकते हैं। तो देखो एच कितना है, अगर मैं योग की बात करूं तो एच मेरे पास में कितना आ गया, नौ आ गया, और ए और बी, ए और बी इन दोनों का योग कितना है, तीन और दो पाँच, इनका गुणनफल कितना हो गया पैंतालीस। तो इसका मतलब पैंतालीस कौन सा हो गया, ये सी ऑप्शन हो गया। यहाँ से भी आप निकाल सकते हो एच इंटू ए, एच कितना है नौ है और ए कितना है दो है, तो नौ दूनी अठारह हो गया। एच कितना है नौ और ए कितना, बी कितना है तीन है, तो नौ तीन सत्ताईस हो गया। और इन दोनों का क्या निकालना है अपन को, योग निकालना है, और सत्ताईस और अठारह कितने होते हैं पैंतालीस होते हैं, और ये भी अपना क्या हो गया आंसर हो गया। समझ गए बात को यहाँ से बिल्कुल अच्छे से समझ गए होंगे। एक बार मैं दोबारा रिवाइज करवा देता हूँ बात को कि अगर HCF, अगर मेरे पास में एच होता है और संख्याएं ए और बी अनुपात में हों तो जो संख्याएं होती है वो हमेशा एच ए और एच बी होती है, जहाँ पे एच एच उनमें क्या है एक कॉमन फैक्टर है, उसको अपन HCF बोलते हैं। जो बच गया वो उनका अनुपात होता है। समझ गए बात को? अगर मैं उनका एडिशन करूं तो एच ए और एच बी उनका योग हो जाता है, यानी योग की बात कर रहा हूं मैं यहाँ से, तो योग क्या हो जाता है एच ब्रैकेट में ए प्लस बी।
ठीक है, दूसरी बात, अगर उनका मैं गुणनफल करूं तो देखो एच ए गुणा एच बी और ये हो जाएगा एच स्क्वायर ए बी। समझ गए बात आप यहाँ से? यानी कि अगर आपको एक बात बता दे कि संख्याओं का जो गुणनफल है वो कितना अपन को कुछ दे दे और अपन को अनुपात दे दे तो अपन वहां से निकाल सकते हैं आराम से ये फॉर्मूला लगा के। तो आप हमेशा ध्यान में रखो इतनी सी बात कि अगर HCF एच हो और संख्याएं ए और बी के अनुपात में हो तो अपन योग यहाँ से निकाल सकते हैं, गुणनफल यहाँ से निकाल सकते हैं। जो LCM होता है वो हमेशा एच गुणा ए गुणा बी होता है। बस इतनी सी बातें हैं, कोई डिफरेंस की बात नहीं है। समझ गए आप? उम्मीद करता हूँ कि ये video आपको अच्छा भी लगा होगा और आपको समझ में आया होगा। ठीक है दोस्तों, अपने सारे दोस्तों को इस video को शेयर कीजिए, बहुत अच्छे से मैंने ये चीज़ आपको क्लियर की है। मिलेंगे अपन नेक्स्ट video में। इसके साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और ये video है वो अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिए। ठीक है दोस्तों, और आप हमें dukiya classes के नाम से टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे आप हमको फॉलो कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और वैसे भी आप सर्च में जाके आप आराम से फेसबुक पे, टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे आप सर्च करके हमें ज्वाइन कर सकते हो। ओके दोस्तों, सारे वीडियोज़ मैं यहाँ पे डेली अपडेट कर देता हूँ। मिलेंगे नेक्स्ट video में, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।